Hello everyone, मैं विश्चुजीत सिंग, आप सभी का दीना पर सौगत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 06 का December 2022 की कोशिन पर को सौल्व करने वाले हैं सबसे पहले अगर हम बात करें अपने बुक के बारे में MHI 06 के बारे में साथ साथ में हम यह देखते हैं कि समय के साथ में किस तर से परिवर्तित होता चला गया जो आज का समाज हुआ किस परकार का था और आसे 10 साल पहले का समाज किस परकार का था इसके बारे में हम स्टुडि करते कि किस तर से परिवर्तित हुआ इसका विकास का दौर क्या था कुछ questions भी आने के chances रहते हैं और एक idea भी मिलता है कि last year में किस तरह का तरीका था question को exam में put up करने का जिसके basis पर हमें तयारी करने में थोड़ी help मिलती है अगर आपको last year के कुछ question paper clear है तो easy रहता है कि हाँ इस तरीकी के pattern के basis पर exam में question बन सकते हैं जिसके basis पर आप prepare कर सकते हो चले हम अपना question paper को start करते हैं सबसे पहले question paper के बारे में कुछ basic detail समझते हैं फिर हम अपना question paper को solve करते हैं इस question paper को solve करने के लिए आपको total 3 घंटे का time मिलता है 100 number का paper आता है आपको 5 questions attempt करने होते हैं 10 questions आपके exam के अंदर में आते हैं सबसे most important चीज होता है जब भी आप किसी question का answer लिखोगे आपको हमें सब word limit को follow करना है और 500 word के अंदर में ही आपको अपना answer complete करना है यहाँ पर आपका normal basic detail हो जाता हमारे question paper का जो सभी question में almost similar रहता है हमारा जो इस question paper के अंदर में जो पहला question दिखता है वो पुरा पासान समाज से related होता है जिसमें पूछा जाता है कि जो उसके पुरा तात्विक परमान मिले हैं जो साक्षी मिले हैं वो किस परकार केते हैं देखो आज के समय में हम 2023 में रह रहे हैं कलियू का time period चल रहा है 23rdewजा चल रहा है और आज से अगर आप 50 सल पहली 100 चाहीं एसला पहली की बात करते हों तो हम सबसे पले किस चीज के बारे में बात करते हैं फिया परमान क्या है किस चीज के बारे में कुई परूफ है क्या कोई परमान है क्या क्या को长 fan में डिवाइड करके पढ़ते हैं जिसको हम कहते हैं कि आरंबिक काल मद्दे काल और आधुनिक काल इस तरह से तीन पार्टों में डिवाइड करके हम पढ़ते हैं इसको पूरा पाशान काल मद्दे पूरा पाशान काल या फिर उत्तर पूरा पाशान काल करके तीन पार्टों इसका जो दूसरा stage रहता है जहांपर हम बात करते हैं मद्य पुरा पाशान काल के बारे में जहां पर 80,000 से लेकर 40,000 विस का जो time period रहता है वो इसके अंदर हम पूरा cover करते हैं वहीं पर तीसरा जो रहता है उत्तर पुरा पाशान काल मद्दे पुरा पाशानकाल और उत्तर पुरा पाशानकाल ये तीनों आ जाते हैं हमारे अब देखो पुरा पाशान मतलब होता क्या है पुरा मतलब पुराना पाशान मतलब पत्तर जहां पर पुराने पत्तरों का उप्योग किया गया जहां पर पुराने पत्तरों का पुरा यूग था, एरा था, उसको हम पुरा पाशान कहते हैं, अब उस में समाज का क्या रोल है तो उस टाइम पर लोग भी हुआ करते थे, किस परकार से उनका जीवन व्यापन का तरीका था, किस तर से क्या रोज मर्रा के लिए लोग करते थे, तो उसके बारे में जब श्टड़ी करते हैं साथ मों पुरा टात्विक सुरोतों के बारे में बात करते हैं तो हमारा question का answer complete होता है टीक है किस तरे से हैं पे हमें लिखेंगे answer को तो आप बताओगई की पुरा टात्तविक समाज के अंदर में जो ुजारों को उफ्यों किया जाता था किस परकार के उजार से धीरे-धारी समय के साथ में विख्षित होता चला गया ओजारों के उप्यों करने का मॉटिव क्या था उस समय के क्या परमान मिलते हैं ठीक है कास्य यूगित सब्विता की बात करो या लोह यूगित सब्विता की बात करो वहां पर उजारों के अंदर में किस परकार से परिवर्तन हुआ उसके बारे में हम इस्टडी करते हैं और पूरा कोशन को आप इस तरीके से को हमारता आप ऊस्टडी करते हैं दृट्टी परन नगरिकरन की बात करिया की चर्जा किसे अब देखुआ दो स्टेज में नगरी करन का स्टार्ट होता है, दो स्टेज में नगरी करन हम यहाँ पर भारत के अंदर में देखते हैं, तेको यहाँ पे एक कोशन और बनता है दो स्टेज वाला जो काफी सारे बच्चे कन्फ्यूज होते हैं, मैं भी पहली बार MHA-07 का एक्जान दे रहा था है, तो मैं भी कोशन के अंदर में कन्फ्यूज होता, एक होता है कि दो स्टेज में नगरी करन की सबद्दा को समझाईए, एक कोशन आता है कि दो स्टेज के अंदर में सामंत जमीन आ आस्मान का फर्क है, ठीक है, एक सामंत वा बात करने कि नगरी करन का विकास किस परकार से हुआ, नगर का विकास किस परकार से हुआ, शहरी करन का विकास किस परकार से हुआ, यहाँ पर पूछा जाता है, तो देखो, यहाँ पर गार्डन चायल्ड के बारे में आपने पढ़ा होगा, जिसने गार्डन चायल्ड कौन थ पुस्तक लेगे थी मैंने इनकी बायोग्रफी अलग से करवा रखा देई इनप पर अगर कभी आपको टाइम मिले तो जुरूर देखेगा आपको समझ में आएगा गार्डन चाइल्ड कौन थे अगर हम गार्डन चाइल्ड के बारे बात करते एं उन्होंने कुछ परमान दिये कि जिसके बेसीष बन की नगरी करन हुआ और नगरी करन के क्या साक्षय हैं तो उन्हें बोला कि क्रिशी के उपर दोग जाएंगे ठीक घंए समुझे स्थान पर रहेंगे जहां पर गणी आवादी वाले लोग रह सकते हैं तो यह कैं काराधान मतलब क्या विसाल कपडों का वस्तर धारन करेंगे, कपड़ों का संचे करेंगे, धन का संचे करेंगे, कराधान करेंगे, जहांपे कपड़े उपड़े, यह सारी चीज़े, धन को इकटा करना, इनके उपर में जोर देंगे, विसाल सारजनिक भवनों का निर्मान किया जगा, जैसे मंदिर हो गया, कुछ और करते हैं कहते हैं कि जैसे ही लोग घनी अवादी वाले चेतर में जाएंगे एक जगा पर ज्यादा लोग आकर रहने लगेंगे तो उसको नियंतरित करने के लिए रूल लोगों को जाना पड़ेगा क्रिशा नियुक्ति यहां पर आपके साने के लिए और अपर यह स्टार्ट के लिए व्युच्छा नहीं होई होगी तो क्रिशी ही एक और यहीं आपशन बचे गा थीक दूसरा के है रहेगा कि आप उसी स्वाब अपने घर चोड़ कर सारजुनिक भवनों का निर्मान करना करोट यह भी बीकुणर ॥ क्या मैंने तो कभी पढ़ा नी ऐसा भी आपके मन में कोश्चन आना चाहिए पर्थम नगरी करन के अंदर में हम बात करें कि पहले दूर के बारे में जहां पर तीसरी सतावदी इसापुरूव से लेकर दूसरी सतावदी इसापुरूव के मद्दे में जो फले- बात करते हैं। दूसरे नगरीकरन केकर हम दौर के बारे में बात करें। जो हमारा question भी बोलता है। तो यहाँ पर हम किसके बारे में बात करते हैं। कि भैया नगरीकरन की उत्पत्ति किस परकार से हुई। और चटी से लेकर जो मगद काल का पूरा दौर रहा और चौती सताब्दी तक मतलब 6 से लेकर 6 इसापुरु से लेकर 4 इसापुरु का जो पूरा टाइम पिरिड रहता ना उसको हम इसके अंदर में cover करते हैं दूसरी सताब्दी के अंदर में तो यहां पर कई सारे राज्यों को देखोगे राजाओं को देखोगे उसकी उत्पत्ती को देखोगे सारी के अंदरों के उत्पत्ती को देखोगे सहर बने किस प्रकार से हुआ सहरों का विकास किस प्रकार से हुआ सहरों का चैन किस प्रकार से हुआ उसके बारे में यहां प आपको यह mindset करना पड़ेगा एक मतलब एक तरह कि इमेज सेट करनी पड़ेगी कि सर देखो यह कुछ points है इसके basis पर अगर आप इन points को clear कर लोगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि नगरी करने की सुरुवात इस कारण से हुई गार्डन चाइड ने पर यह किया सबसे पहले उन्होंने कुछ बिंदू बता दी कि अगर यह बिंदू मैच कर रही है तो मतलब क्या यह चीज ऐसा है करोना वाइरस आया था ठीक है तो को खांसी है जुखाम है यह चीज है वो चीज है तो आपको करोना है अगर नहीं हो तो गया हो बता रही है कि किस समय के अंदर में किस तर से परिवर्तित होता चला गया है इसको बहुत अच्छा सेarnya करने की कोट्सिस करते हैं ठीक है समझ में आता है यह तीसरा कोशन के और बढ़ते हैं तीसरा कोशन हमारा कहता है पारंबिक तमिल इतिहांस में तिनए यह तिनए पता है क्या तिनए ऐसे वर्ड जो है आदे जादे जो स्टूडेंट्स है जिन्होंने ध्यान से कर बुक नहीं पड़ तो ऐसे बोल रहते है कि सर यह तो कोशन समझ में आया कभी पड़ा ही नहीं जो टॉपर भी थे ना बैच के ठीक है जिनको बहुत अच्छा नौलेज था जिनको प्राउड फिल करते थे हां यार यह सी ही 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 सी इस दे बैस्ट वन ठीक है वह भी इस कोशन को चोड़ कर रह पांच पाट वे थेन अंदर में बाट है था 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 है तिन a जी बготов और ऑनौ जितन पांच बार ले में अब लिए आपको आईडिया प्रॉपर मिले कि क्या है सबसे पहला नाम आता है कूरी जी करके आता है जिसका मतलब होता है परवर्तिय चेत्र के बारे में जहां पर बात करते हैं मुले के मतलब होता है चारागा छेतर के बारे जहां पर चराया जाता है, ठीके, मत्रूम मतलब होता है, मरूतम मतलब होता है नदी छेतर, जहां पर नदी का जो आसपास का छेतर है, उसको मरूतम कहते है, नेताल मतलब क्या होता है, तत्तिय छेतर, नेताल मतलब जहां पर तत अब अब पले मतलब को होता है, सूसकत छेतर , फले मतलब सूसकत छेतर ये वाति हैं जिसके basis पर कवीताई बनाई जाती हैं अब देखो तीने के अंदर में विशेषbhtata क्या बदा जाती है है जब बी हम क enough कवीता बनाते है तो किसिके बारे में बात करते हैं तो सामय के हम यहां पर 3 का उपियोग करते हैं औरू-मतलब बिस बारे में आपे topics बनते हैं सासात में तीने अत्मा भूदिर्ष्य अलग-अलग जो छेतर थे जैसे कुंजी परवती छेतर हो गए अलग-अलग नामों का किस तरस उपयोग होता था समय मद्दे रातरी को समय की बात कर रहा है ठीक है मतलब एक दर से मालों dictionary जैसा यह पूरा topic है जिसके अंदर में हर एक word का क्या मतलब बनता है कवीता धारण करते समय वो एक student को जब मैंने यह वाला topic समझाय है तो सबसे पहला question इसका रहता है कि sir मैं तो history पढ़ रहा हूँ यहां पर कवीतो वाला chapter कहा से आगया कवीता का क्या लेन देना मेरे topic से तो यहां पर हम बात time-asamaj के बारे में लंकी भासा ती सबसे पराणिक भासा ऑंञा है अपने कई बार परदान मंत्री को देखा होगा जहां पर तम्य मधाशा करते ठीके, उसके अंदर की जो सब्वेता थी, जो कल्चर था, वो बहुत जादा विस्तरित था, जिसके कारण से आज हमें आपे इसके बारे में study करते हैं, उनकी जो संस्कृतिया थी, उनकी पूजा परंपरा जो थी, वीर पूजा परंपरा, वो बहुत जादा विस्तरित मानी जाते हैं जिसके कारण से हम इस topic को पढ़ते हैं कवीता को जो क्या role था ठीक है तमिल पूजा में वीर पूजा में उसके संस्कृति साहित्य का क्या role था उसके बारे में हम study करते हैं ठीक है समझ में आता है अगले उसका औलोगिक और पारालोगिक, जो मद्दे में विभाजन करता है, वो उसका अभाब को religion समझता है, ठीक है, religion समाज के अंदर में एक जूटता लाना, और समाज के अंदर में मतभेद पैदा करना, सबसे बड़ा काम religion का करता है, अगर religion है, तो समाज को बांध कर रख सकता है, ठीक है, लोग ना भले ही मानलो किसी की बहन बेटी के साथ कुछ हो रहा है, लोग भले ही ना बूले, बट जहां पर बात religion के आते हैं, तो वहां पर सब का मुँख खुलता है, सब बूलते हैं, ये तो टॉपिक से अटके था, वापस से टॉपिक पर आते हैं, रिलिजन के लिए क्या माना गया, कि हिंदू संस्क्रितिक परिवेश किस परकार से फैला वुआ, इनमें किन कोन-कोन सी परंपरा सम्मिलित थी, इस्थानिये परंपरा कोन-कोन सी थे, कोन-कोन से पद पर किस तरह के चीज़े की जाती थी वो, विद्वान और ब्राह्मनों का क्या मानना था, किस तरस उनका कि निर्मान किस तरह से जा सकता, उन धार में कारे को करनी के लिए, देवी देवता हो कि भावनाओं को परंपरा tentang को सम्मिलित करने के कि लिए किस तरह के कारे किया आतल سंबस्क्क ऑर है इसके बारे में और चीएρώ के जीवन सरवर्त्य क्या है मतलब जो बाबावाले जो पूरी लेंग्विज होती है वो यहां पर बात करते हैं आत्मा अमर है ठीक है आत्मा क्या है मतलब एक डोर है ठीक है आत्मा परमात्मा क्या एक डोर है आपको आत्मा से प्रमात्मा से बांती है ठीक एक तर से बाबावाल सकती से आपको विजय मेलेगे तो कता है खगुलिय प्राणी युद्धु में विजय दिलाते हैं बस वही चीज है सारे बाबो वाले बट यह ना मैं तो आपको समझाने के लिए बोल रहा हूं आपको बताना है और बहुत ही इंपोर्डन टापिक है आज हमारे भारत के इंदर में हिंदू की किई बार होता है कि एक ही मंदिर में जैसे आप जरुसॉलम के बारे में पढ़ा होगा कि अपने मुस्लिम भी मानतेसा क्रिश्टिन भी मानते हैं जो यहुदी यह हों ही मानते तो किस तरह से उस सारा चीज चलते से है आपस में तो लड़ रहे हो आप लोगो सब उनका इंजांपल तो दे रहे हो पर वो तो आपको समझें दूसरी के जानगर है आपस में दूसरे को मार रहे है बट कहने का मतलब हो किस तरीके चलता है रिलीज़न वह सो साइट एक क्या पीलर काम करता वो इसके बारे मुझापर डिसक्रस करते हैं ठीक है कवेश्चन नंबर फॉर समझ में आता है चार यहां पर कॉच्छन मारे अगले question के और बढ़ते हैं question number six question number five जो होता है यह तो आप easily कर सकते हैं उसके में तो कोई दिक्कत है नी और waste of time वाले question होते हैं 10-10 number के आप कर सकते हो question number six की हम बात करते हैं question number six में हम बात करते हैं कि ग्राम में समुदाय के अंदर में पंच और पंच मुकदम की भूंका क्या है यह जितने भी topics आ रहे हैं सारे तमिल से लेटेड है अब देखो पंच और पंच मुकदम होता क्या है तो सबसे पहले एक इतिहासका राते हैं अगर ग्राम में वैवस्था आज नस्ट कर दी ना तो भारत मर जाएगा यह मानना था ना कहां हा बसता है तो ग्राम के अंदर में वैस्था गाओं के अंदर में वैस्था यह मानना था उनके अनुसार यह मान देते हैं कि इतिहास को समझने के लिए, इतिहास के जो विजय परणाली, सासन परणाली है, राजकुमारों के अंदर में किस तरह से क्रामचारिक गुन रहने चाहिए, किस परकार से एक सासन परणाली विस्तरित होती है, उसके बारे में जानने के व्रिंदावन नामक समुदाय का खुलासा होता है, जहां पर पंच और पंच मुकदम के बारे में बात की जाती है, यहां पर का जाते है कि पंच एक निकाय था, निकाय मतलब क्या है, एक समुदाय के तौर पर निकाय था, जिसमें पंचाय थे जिसे हम कहते थे, पंच मतलब जो मुकदमे चलते थे ना पांच लोगों के द्वारत शुल जाये जाते थे अपने गाउमें सुना होगा ना सरपंच इसका सबसे बड़ा पर आज के समय में दूना में तो आपने खाक पंचायत के बारे में सुना नहीं सुना चलो मैं बतादेता हूं आपको अबी रेसलर्स जो भी हमारे पहलवान है, उन सबका प्रोटेस्ट चल रहा है, किस चीज़ को लेकर शोशन के विरूद किस तरस उसका शोशन हुआ, इसके विरूद प्रोटेस्ट चल रहा, उसके बारे वहां में बात नहीं करना तो उन्होंने बोला कि हमारा जो लोकल, जो खाक के एक हमार्यृट को देखिंगे तो x pak मतलब किया जो सरपंच है उनका वाड़ मिलार रोता है ऑक समूर्यक्रा बंड़ा हर्यायं के चाल MAYOR य। सर्पन्च का रोल होता है और किस तरह से उसके बारे म 투 failure ग्राम समुदाय किस तरह से पंच-पंच मुकदम के बारे में बात करते हैं पर कई सारी इत्यासकारे के बारे में भी आप देखोगे बेडन पालवल का मद्दा था कि भारतिय ग्राम समुदाय के अंदर में जो सहिक परिवार है वह एक विस्तारित मात्र था वो छोटासा दिखता है सयुकत परिवार और यह आपको ग्रामिट समाज के अंदर ही मिलेगा आज हम सहर में रहे और जोइंट वैंज्छार है आपको आसे से फोते हुवा तो इंडर में अठ्सार दोपतां लोग सबसें और हिद्अब सब्रमंध करके माना जाता कि वह जो फैसला देंगा मानना के तौर पर दिखा जेता है कई लुग किंदर में धालोक आपको प्लॉक घरा थे होते हैं अगर आप उनको थोड़ा सा सीरियल भी देख लोगा ना तो भी आपके कोश्चन के लिर कर देगा कुछ खास कोश्चन है नहीं टिपनी बेस कई बार पीछे टिपनी बेस आया हुए बट यहां पर दे रिखा है तो थोड़ा सा आपको पढ़ना चाहिए टाइम देन समाज के बारे में जब भी हम स्टड़ी करते हैं रास्टवादियों के बारे में विचारदार के बारे में स्टड़ी करते हैं तो यहां पर कई सारे तिहांसकार आते हैं जैसे प्रफेसर विपिन चंदर के बारे में बात करते हैं रास्टवादी विचारदार से भिन्य थे ठीक है उन्होंने किस प्रकार से impact डलता है समाज के उपर में राष्टवादी नेता क्या मानते थे ठीक है किस प्रकार से जाती धर्म वर्ग धर्मिक भिवाजन हुआ समाज के अंदर में उसके बारे में बात करते हैं राष्टवादियों ने पूरा क्रांती का दौर लड़ा पूरा क्रांती भारत को 1947 में अजादी दिलाई सब कुछ समझ में आ जाता है पर कहीं न कहीं जो लोग थे उनकी जो विचारदारा थे ये मानते थी, कि राष्टवादी जो लोग हैं जिद्रे भी नेता हैं वो सारे उच्छे वर्ग से भिलोंग करते हैं क्या कोई lower caste थे था, क्या कोई अद्यक्ष जो मेन पदपित था lower caste से बना, कोई lower community से बिलॉंग करता था, तो इस तरह की भावना लोगों के अंदर में थी, ठीक है, वो ये मान कर चलते थे, जो राष्टवादी विचारदार है न, वो कुछ लोगों तक ही सीमित विचारदा रहा, अब मान के चलो, आप अंदोलन कर रहे हो, बहुत बड़ा, और वहां पर लोगों के मन में ये विचारदारा घुज जाए, कि जो आंदोलन है, चार-पांच लोगों का या अंदोलन है, इसका जो भला होगा प्रॉफिट होगा, चार-पांच लोगों तक ही होगा, अ राष्टवाद की विचारदारा मतलब कि आपने राष्ट को सुपीरियर मान के चलते हैं, जो उनकी कंट्री उसको सुपीरियर मान के चलते हैं, इसकी बारे महां बात करते हैं, ठीक है, तो किस तर से क्या इंपक्ट रहता है, क्या विचारदारा रहती है, कौन से दिसा के ले जाती है इसको पूरा आपको यहां पर एक्स्पिलिन करने की जुरूत रहेगे आप इसको बता सकते हो राश्वाद विचारदारा क्या होता है किस तर से इंपक्ट बड़ा लोग इसकी विचारदारा क्या थी वो सारा कुछ यहां पर बता सकते हो कोश्चनमेर çek जहां पर बात करते है परजाती सर्वोच्थथा की अफदधारना को लिकर कि की सतर से परजाती सर्वोच्थथा है परजाती सर्वोच्था आपने कभी स्टोरी सुनी हो एक आपको मिल जाएगा स्टोरी ठीक में इंग्लिस के अंदर में पूरा लेसन है अनटचीबिलिटी करके ठीक राइटर के हैं मुझे याद निये राइटर का ना उसके अंदर में क्या होता है कि एक व्यक्ति होता है जो गरीब समासे मतलब चार तो ऊचे हैं ठीक है उचा मकान फिका पकवान आपने कहवत सुना होगा ना सेम समझ में आता है उस बंदे को कि यह क्या है ठीक है यह कि देखो देखने के लिए तो बड़े बड़े घरे बने बड़े आइडिलोजी से इनके बड़े बड़े धार्मा हैं कि यह चीज इस तरह की धार्ना तो नहीं है कि यह चीज चोटा बड़ा अमीर गरीब इस तरह कि तो नहीं है पर वहां पर क्या रहते हैं रंग भेद नीती के खिलाफ में बोल रहे मतलब क्या एक जगह उच नीच के बारे में बात करें भाया तू तो चोटे कास्ट का है तू कैसे मेरे मन यह चीज करेगा तू मुझे कैसे टच करेगा ठीक है यह चीज चल रही है पर वहीं पर अगर वो क्रिश्चन धर्म अपना आदा था तो क्रिश्चन धर्म में क्या था कि भाया यह यह तो यूरोप से बिलोंग नहीं करता क्रिश्चन धर्म मतलब क्या यूरोप वालों क इसको मैं नहीं करूँगा, ठीक है, तो इस तरह की आप धार ना थी, तो यहाँ पर क्या हम बात करते हैं, कि परजातांत्री, जो परजातिये है, सर्वोचिता कि किस तर से इंपॉटेंस राव और उपनिवेषिक काल के अंदर में किस सरसे चला, तो उपनिवेषिक काल के अंदर में मिलते हैं, किस तर से लिंग बहेद चुस्थ, उन पर भारतियों के संधर में क्या मान देते हैं, Хुआ्सम। कुछन से गुण राष्त है वो और ऑलत से हैं उसके अंदर में रखारू है चुस्त नहीं है ड़्ीकंगों परतन के चलते तात्री में अदय Ser她 hom इस चैप्टर का नाम भी आपका जो इस किस चैपटर के अंदर में कु Geld trabajo मेंचा मैं सामाजी के बेद्भाव से यहाँ अपर पड़ते हैं यहां पर लास्ट कोशन हमारा कोशन बनाइन जहां पर Bada करते हैं उनिशिताब लोक पर एजन अंडोलनों के बारे में कि उनिशी स्तावदी कि चाहे बार्ट चोड़ आंडोलन की बात करो बहुत सारे आंदोलन हो mit कि जन आंदोलन उसको क्यों बोला जाता है और जन लोग पर यह जन आंदोलन का मतलब क्या होता है देखो आ último अन्गोर पर हम जब भी आंदोलन की बात करते तो केजिरीवाल के द्वारा जो पहला अंदोलन किया हो उस ताइम पे मेरी ज्यादा नहीं रहोगी नौवी दस्वी में मैं पढ़ रहा था था ठीक है बटना माइंड में यह सेट था कि अन्ना हजारे ना जो मैं नाइंध क्लास में था क्योंकि मैं अपने टीचर के पास ज्यादा था पढ़ने के लिए वो मुझे उनके बारे मे लोग उसको समर्थन दे रहे है रिजन यह था कि वो किसी एक मुद्दे एक किसी एक वर्ग का बाजनी उठा रहे हैं ठीक है आज के समय में क्या होता है जैसे पहलवान बात कर रहे हैं तो अपने हित के बारे में बात करें कि भीया यह है जिस दिन वह टॉपिक समाज से इतना ज्यादा उसको हो गिया कि सभी लोगों का सपोर्ट मिला लोगों ने उसको हाथ हो हाथ उस आंदोलन को लिया हाथ हो हाथ लेने का मतलब किया उसको सपोर्ट किया जिसके काई से वो लोगों को जन मतलब लोग पिरिये बनाया ठीकि उस आंदोलन को सफल बनाने में काम क और बहुत सारे आंदोलन उनते हैą, 1947 के अंदर में अगर आप महात्मा कांदी के इसको आगे बढ़ाने की बात करते हैं, उसको आगे बढ़ाने की बात करते हैं, तो कितना important रहता है, power of the human क्या है, power of the crowd क्या है, वो समझ में आता है गांदी जी को, और अंग्रेजु को है वह स कि तिंकिंग इतना कि गरीब बिच्ड़े हुए लोग है ठीक है इन गरीबों का क्या पावर वो अंग्रिजों को समझ में आ जाता है ठीक है तो किस तरह से वो लोग पिरिये बने ये आपको यहां पर डिफाइन करना है ठीक है तो easy है कर सकते हो कोई बड़ी बात नहीं है यह आपर हम अपना question उपर खतम करते हैं कल के question जो आपका exam है 10 तारीक को ठीक है 10 बच चुका है आपका मतलब 10 तारीक हो चुका है 12 बच के 7 मिनटा on screen मुझे दिख रहा है तो अभी सही all the best आपको पूरी the in-up की टीम की तरफ से आप अपना exam अच्छे से कीजएगा अच्छे न रहेगा तो आप इजली solve कर सकते हो यहाँ पर मैं अपना video end करूंगा thank you so much for watching me thank you so much for listening me bye bye take care all the best